अश्मेर में सर्दी का सितम लगातार जारी अश्मेर जिले में सर्दी का सितम लगातार जारी है तो वहीं रवीवार को दिन भर सुर्ये देव लुका छुपी का खेल खेलते रहे सुबह 10 बजे तक जिला कोहरे के अंगुर करना पड़ा वहीं पारा जादा नीचे आ चुका ह तापमान में गिरावट के बाद आमजन की दूजनी चूटने लगी है सर्दी के सितम से आमजन जीवन व्यस्त हो गया है सुर्दी के बाद ना के कारोबार बराबर ही सुर्यदेव के दर्शन किये तो वही बादलों की आवाजाही का दोर भी चलता रहा यसे सर्दी और बढ़ गई छुट्टी का दिन होने के कारण सर्द के भी सुंसान नजर आ रही है हरो कोई सर्दी से बचाओ के जुकाड में लगा हुआ है कोई अलाव जला कर तपती लोग देखी तो वही अश्मेर की प्रसित कड़ी कचोरी और गरम खाद परधातों की दुकान पर भी लोगों की भीड लगी रही अलग-अलग तरीकों से लोगों ने खुद को सर्दी से बचाने का प्रियास किया वही मौसम विभा की माने तो आगामे दिनों में बारिश भी हो सकती है और पारा भी गिरने की संभावनाय चताई जा रही है तो वही आज का अधिक्तम तापमान 30 डिगरी तो उत्तम तापमान 16 डिगरी दर्श किया गया वही रात्री में पारा और गिर गया वही बता दे कि मौसम में हो रहे परिवर्तन के कारण बिमारियां भी हो सकती है जो लगातार सर्दी जुखाम बुखार के मामले भी अब सामने आ रहे हैं अभी तक कोरोना वाइरस ने पीछा नहीं चुड़ा है उसके बाउजू सर्दी में बड़ोतरी वे तापमान में गिरावट लोगों की बिमार कर सकती है अब ऐसे में उन्हें सर्दी से बचाव करने की ज़्यादा जरुत है जी बिया, किस तरीकी की थंड है और किस तरीकी से बचाव की जा रहा है थंड बहुत तेज है, थंड के बचाव के लिए गलबस वगला मफला यहीं चलके गाड़ी चल रही है रोड के इतना इतनी दूंदे कि कम से कम 10 से 20 स्वीट की दूरी पर कोई नजर नहीं आ रहे है गाडियां सब के गाडियां के एडलाइट चल लुए और बड़ी मुश्किले से गाडियां चला के वान इदर के उदर निखल रहे हैं और सब जने ठंड का सारा लेने के लिए हां ठंड अच्छी है हम चाहते हैं मावट पड़े ताकि फसल अच्छी हो और देश में कुश्या लिए हां दुन दिखने को मिल रही है जगदेश गयलो हारों में खुशियां मनाएंगे अपने घर नहीं होंडा लाएंगे सर्वतम सेल्स और सविस भी पाएंगे तीस साल का भरोसा जो अपनाएंगे